नमस्कार दोस्तों, आजकल जो भी किसान बंधु किसान बिल के समर्थन में है या उसके समर्थन में सोशल मीडिया में पोस्ट डाल रहा है तो उसको ऐसा कह के संबोधित किया जा रहा है जैसे कि वह किसान का दुश्मन है। यहाँ ये माहौल बनाया जा रहा है, जो भी किसान पूरे देश के अगर बिल का समर्थन कर रहे हैं तो उन्हें किसी पार्टी विशेष का कार्यकर्ता बताया जा रहा है। अब मेरी समझ में ये नहीं आ रहा है कि कोई भी किसान है वो किसी न किसी पार्टी को वोट अवश्य देता है। क्या जो दिल्ली बॉर्डर पर जमे हुए किसान हैं वो लोग किसी पार्टी को वोट नहीं देते हैं? जैसे कि हमारे उधम सिंह नगर के रुद्रपुर में किसान रैली हुई थी बिल के समर्थन में, उन लोगों को ये कहा जा रहा है कि ये किसी पार्टी विशेष के कार्यकर्ता हैं। क्या एक बिल का समर्थन करने वाले किसी एक पार्टी के कार्यकर्ता हो सकते हैं? तो बिल का विरोध करने वाले भी किसी एक पार्टी के कार्यकर्ता हो सकते हैं। तो इसका मतलब कि आप लोग किसी पार्टी विशेष के कहने पर वहाँ पर विरोध कर रहे हो, है ना? जैसे आप लोग किसान बिल समर्थक रैली को ये ठहरा रहे हो कि ये किसी पार्टी के कार्यकर्ता हूँ, वैसे हम भी आप लोगों को ठहरा सकते हैं कि आप किसान नहीं किसी पार्टी के कार्यकर्ता हो। किसान मूल रूप से किसान है, मगर वो किसी न किसी पार्टी का समर्थक या वोट देने वाला ज़रूर है। मगर अपना हित अहित एक सभ्य पढ़ा लिखा किसान अच्छे करके जानता है। मगर आपका ऐसा है कि आप जो बिल का समर्थन कर रहे हैं उनको असभ्य भाषाओं में माँ बहन की गालियाँ और जान से मारने तक की धमकियाँ दे रहे हैं। यहीं से नहीं, देश विदेश से एसएमएस आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं। क्या आप ये सोचते हो ऐसे डरा धमका के किसानों को आप जबरदस्ती बिल वापस ले लोगे या जबरदस्ती अपने साथ ले लोगे कि आप ही लोग किसान हो और बेवकूफ हैं? दूसरी बात, अगर आपको इसके प्रावधानों पर इतना ही विरोध है तो आप इसके प्रावधान हटवाइए, है ना? आपने विरोध करना है तो किसानों की सबसे बड़ी समस्या कर्ज में डूबा हुआ किसान, जो कितने हजारों करोड़ के कर्जों में पूरे देश के किसान डूबे हैं, साहूकारों के और बैंकों के, उसे माफी के लिए क्यों आंदोलन नहीं करते हो? बढ़ती बीज और खादों की कीमतों के लिए क्यों आंदोलन नहीं करते हो? क्या वो अडानी अंबानी की कंपनियाँ नहीं है बीज खादों की? हाँ, और साथ ही आ, अगर आपको फिर भी ऐसा लगता है कि सब विरोध में है तो आप जनमत सर्वेक्षण करवा लीजिए ना पूरे देश में। स्विट्जरलैंड की तर्ज पे जैसे जनमत सर्वेक्षण होता है तो बिल पर सर्वेक्षण करवा लीजिए। अब वहाँ पे भी अगर आप हार गए तो फिर आप ये कहेंगे कि नहीं, ये मूर्ख हैं। आप ही होशियार हैं, बाकी सब जो किसान हैं, देश के वो मूर्ख हैं। बहुमत इनके साथ इसलिए है कि ये मूर्ख हैं, दूसरे पार्टी के कार्यकर्ता हैं। यही आप बोलेंगे। हमारे यहाँ तो 25-30 सालों से कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग हो रही है। कभी आड़तियों को, कभी यूपी के यूपी के ठेकेदारों को यहाँ ज़मीन दी जाती है कॉन्ट्रैक्ट में पर बीघा। कभी फ़सल तैयार होने के बाद फ़सल का ठेका कर दिया जाता है, जिसके पास मजदूर उपलब्धता नहीं होती है। तो इसमें क्या ज़मीन उनकी हो जाती है? जहाँ हमें लोकल ठेकेदारों को हम ज़मीन ठेके में देते हैं, फ़सल ठेके में दे देते हैं तो वहाँ हमें बड़ी कंपनी अगर हमें सही रेट देगी तो हमें उसे देने में क्या आपत्ति है? ऐसे कोई किसी की ज़मीन हड़प लेता है क्या? कृपया करके देश में अराजकता का माहौल मत बनाइए, नुकसान हमारा अपना सबका है, आपका भी, हमारा भी, हमारा देश का भी। अगर आप देशभक्त हैं तो इस बात को समझिए। अगर कोई रूलिंग पार्टी कोई बिल लाती है किसी से संबंधित, अगर उसका कोई पूर्वाग्रह की वजह से कुछ पक्ष विरोध करते हैं तो उसका भी ये दायित्व तो होता ही है कि जाके जनता के बीच जाके उन्हें उसके फ़ायदे समझाए। तो अगर इस इस वजह से अगर रूलिंग पार्टी कहीं सभा करती है तो उसमें उसके स्वाभाविक है उसके कार्यकर्ता भी आएँगे और किसान जो उसके समर्थक हैं वो आए या आएँगे। तो उस रुद्रपुर में जो किसान आ रहे थे तो उनके ऊपर पथराव करना, टमाटर फेंकना कहाँ तक जाएगा? इसको क्या किसानवाद कहा जाएगा या उग्रवाद कहा जाएगा? अगर कोई भी रूलिंग पार्टी किसान से संबंधित बिल लेके आई है तो अगर उसका विरोध होता है किसी संगठनों या विपक्षियों द्वारा तो उसका स्वाभाविक ही दायित्व तो बन जाता है कि वो लोगों के बीच जाके उसके फ़ायदे समझाएँ। तो यही अगर बीजेपी रुद्रपुर में कर रही थी तो उसके समर्थन में जाने वाले किसानों के ऊपर टमाटर फेंकना, उन्हें ज़बरदस्ती रोकना, पथराव करना, ये जायज़ थोड़ी है। इसको आप किसानवाद कहेंगे। दूसरी बात हाँ उसमें कार्यकर्ता भी अगर पार्टी का प्रोग्राम है तो उसके कार्यकर्ता भी गए होंगे तो मगर समर्थक किसान भी बहुत हैं। इसमें पहले भी मैंने सर्वे की बात की थी, मगर लोगों को वह गले नहीं उतरेगा। तो अब ये है आप लोगों से रिक्वेस्ट है, कृपया अराजकता ना फैलाएँ और ये देश हमारा आपका सबका है, ऐसा माहौल ना बनाएँ कि जो देश तोड़ने की बातें होने लगे। और भारत माता की जय हम नहीं वो कहेंगे, ये कोई बात नहीं हुई। भारत माता सभी का है, मानने पे बात है, अगर जिसे लगता है माने, जिसे नहीं लगता है ना माने। कृपया किसानों का ऐसी इमेज मत बनाइए कि जो जिससे भविष्य में किसानों को नुकसान हो। भारत माता की जय। गलतियों को माफ कीजिए। Thank you.